दोस्तों, पहली घटना राजधानी दिल्ली की है। 25 मई को एक नेत्रहीन महिला जिसको आंखों से दिखाई नहीं दे रहा था, बस में जा रही होती है। गलती से वो एक गलत बस स्टॉप पर उतर जाती है। उसको एक शख्स मिलता है, रोड पार कराने के बहाने वो एक गली में उसको ले जाता है और वहां पर ले जाकर उसके साथ मुंह काला कर लेता है, उसके साथ बलात्कार कर देता है। इस घटना की जानकारी दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष स्वाति मालीवाल ने भी ट्वीट की है। कितना ज्यादा हैवान बन चुका है इंसान। एक नेत्रहीन महिला जिसको आंखों से दिखाई नहीं दे रहा है, गली में ले जाकर उसके साथ। ये है हमारे देश का हाल। इसका जिम्मेदार कौन है? इसका जिम्मेदार मैं हूं, आप हैं, हम सब हैं इसके जिम्मेदार, क्योंकि हम कभी लड़े ही नहीं अपनी बहन बेटियों की इज्जत बचाने के लिए। हम तो सिर्फ हिंदू मुसलमान करने के लिए पैदा हुए हैं, मंदिर मस्जिद को बचाने के लिए पैदा हुए हैं। अपनी बहन बेटियों की इज्जत बचाने के लिए हमसे आवाज नहीं उठाई जाएगी। अरे आवाज उठाओ, कब तक अंधे बने रहोगे? हर कानून को लाने की मांग करते हो सरकार से कि जनसंख्या नियंत्रण कानून आ जाए, ये वाला कानून आ जाए, वो वाला कानून आ जाए। कभी ऐसे कानून के लिए भी तो आवाज उठाओ जिससे बहन बेटियों की इज्जत सुरक्षित रह सके। बना दो ऐसा कानून, सरकार क्यों नहीं बनाती है? ऐसा कानून बना दिया जाए हमारे देश के अंदर के लड़की पर गलत नजर से देखने वाला भी थर-थर कांपे कि अगर मैंने इसके साथ कुछ कर दिया तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। लेकिन कानून कैसा है, रेप करने वाला भी जेल से बाहर आ जाता है। बदमाशों के हौसले बहुत ज्यादा बुलंद है हमारे देश के अंदर। देखिए दूसरी खबर अयोध्या से है, राम नगरी अयोध्या। यहां पर सरेआम घर में घुसकर एक महिला को मार दिया गया। यह खबर आपकी स्क्रीन पर है। एक महिला जिसका नाम सुप्रिया वर्मा है, ये पेशे से टीचर थी और प्रेग्नेंट भी थी। इनके घर में कोई नहीं था, इनके हस्बैंड किसी रिश्तेदार के यहाँ गए हुए थे। कुछ लोग इनके घर में घुसे और इनको चाकुओं से मार डाला। सुप्रिया वर्मा के साथ साथ दुनिया में आने से पहले ही उस मासूम बच्चे की भी जान ले ली। सुप्रिया वर्मा प्रेग्नेंट थी। तो इतने ज्यादा हौसले बुलंद हैं हमारे देश के अंदर गुंडों के। मेरे दोस्तों, ये हिंदू मुस्लिम के लड़ाई झगड़े छोड़ो, मंदिर मस्जिद के लड़ाई झगड़े छोड़ो, सरकार से इस बात को लेकर सवाल करो कि आखिर ये क्यों हो रहा है, और अगर हो रहा है तो इसके खिलाफ सख्त कानून बनवाओ। सब कुछ सरकार के और प्रशासन के हाथ में है, किसी की हिम्मत भी नहीं होगी अगर ठीक से कार्रवाई हो जाए। ऐसे पटे उलाए जाए, ऐसे बेत उलाए जाए ना ऐसे काम करने वालों के ऊपर कि दूसरा बंदा गलत काम करने से पहले हजार बार सोचे कि अगर पकड़ा गया तो मेरी शामत आ जाएगी। लेकिन होता क्या है, अपराधी जेल के अंदर जाता है और उसको छुड़ाने के लिए बहुत सारे नेता तैयार रहते हैं, घूस देकर पैसा देकर बाहर निकलवा लेते हैं। मेरे दोस्तों, असली मुद्दों पर आवाज उठाओ, असली मुद्दों को लेकर लड़ाई झगड़े करो। क्या हो रहा है ये सब समझ में नहीं आ रहा है। कश्मीर के अंदर देखिए, हर रोज कोई ना कोई ऐसी किलिंग हो रही है, टारगेट किलिंग, जो झकझोर कर रख दे रही है। आखिर इसके पीछे किसकी नाकामी है? सरकार दावा करती है कि हमने जब से 370 हटाया है तब से वहां पर आतंकवाद खत्म हो गया, लेकिन रोजाना पिछले 48 घंटे के अंदर अभी खबर आई है कि एक बैंक मैनेजर को वहां पर गोली मार दी गई।
और कल खबर आई थी कि वहां पर एक टीचर को टारगेट करके मार दिया गया। तो लगातार कश्मीर के अंदर भी किलिंग हो रही है। असदुद्दीन ओवैसी ने भी सवाल उठाए कि ये जो कुछ भी हो रहा है कश्मीर के अंदर, ये सरकार की नाकामी है। खबर ये भी आ रही है कि बहुत सारे लोग वहां से पलायन भी कर रहे हैं। तो लोग विवेक अग्निहोत्री को भी ढूंढ रहे हैं कि भाई कहाँ है विवेक अग्निहोत्री। उस वक्त तो जब पलायन हुआ था तो उस वक्त सरकार बीजेपी की नहीं थी, लेकिन अब सरकार बीजेपी की है तो सरकार से सवाल क्यों नहीं कर रहा है विवेक अग्निहोत्री। लेकिन Vivek Agnihotri the Kashmir file film बनाकर यूरोप में मजे कर रहा है, लेकिन कश्मीर के हालात बहुत ज्यादा बेकार हैं इस वक्त। रोजाना कोई ना कोई टारगेट किलिंग वहां पर हो रही है। फिलहाल हम सब के लिए दुआ करते हैं कि सब लोग सुरक्षित रहें, हमारा देश भी सुरक्षित रहे। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।